हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई यूटूब चैनल आप आर्मेचर देख सकते हो यूनिवर्सल मोटर के अंदर में लगी होती है ये आर्मेचर तो इसके अंदर के हम पाट जानेंगे और यूनिवर्सल मोटर जो होती है वो किस परकार से वर्किंग करती है और कौन-कौन से सप था इसके है क्याыт Krण जो यहां वनकेस के लिवलstory और यहां चाल तक यहां यहां तक हुवासर भी निवे Candor से उपर क्मुटींचर करारों यह सब्सक्राइब करने करें डिपी सब्सक्राइब कर सकती हमारा जो पहले कर दिदाएं सब्सक्राइब जाती है जिससे हमारा रोटर रन करने लगता है ठीक है यहाँ पर आप देखेंगे इसे कहते हैं दोस्तों बूस आप देख सकते हो बूस दोस्तों अलग होता है और बैरिंग अलग होता है तो किसी किसी मोटर में बैरिंग का इस्तिमाल किया जाता है यूनिवर्सल मोटर हो गया, सिंक्रोनस मोटर हो गया, DC संट मोटर हो गया, इंडेक्शन मोटर हो गया, यानि लोड के हिसाब से बैरिंग या बूस का चैन किया जाता है, यूनिवर्सल मोटर का ये छोटा वाला भाग है, आप देख सकते हैं, छोटा है, रोटर दम छोटा है लेकिन 230 voltage AC current पर इस supply पर working कर रहा था और आप यहाँ पर देखेंगे इसमें जो एक कटे कटे दिख रहे हैं ये एक, दो, ते, चार इसे बोलते हैं हम ठीक है यह दोस्तों दुनिया की AC एकलोती मोटर है जो AC current और DC current दोनों पर working कराया जा सकता है अपना आगर आर्मेचर में हम supply देगे ठीक है यहांपर carbon के थुरू ऐसे अटेच करेंगे एसे अटेच करेंगे तो यह rotor जो है अपना घूमने लगएगा हम इसमे 24 volt current यहांपर supply ऐसे आपडाय करेंगे कार्मन के थुरू ठीक है कार्बन को पहले उसमें अटेच कर देंगे और फिर कार्बन को ऐसे इसमें टच करेंगे तो यह अपना जो है आर्मेचर खुंगने लगेगा और जिससे क्या होगा यह अपना वर्किंग करने लगेगा कि दोस्तों हम आप सभी से क्यूर्चन करना चाहते हैं अपना जो ट्रेन होता दोस्तों में stressed मोटर होती है ठीक है उसके अंदर कुमन सा मोटर लगा होता है और यहां 서 करता है यह फिर करन्र पर और किन करता है आप पंपने जरूर बताएं दो इस वीडियो के लिए इतना ही इस पेसण नुलेज्ज दोस्तों कैसा लगा प्लीक कमिंट करके जरूर बताएं कि प्रेंड दोस्तों